हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में फिर से आप लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग प्रश्नावली के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जिसमें से प्रश्नावली का पहला और दूसरा क्वेश्चन को इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। ठीक है, मैंने पिछले वीडियो में इससे रिलेटेड जितना भी फार्मूला था उसको वीडियो बना चुका हूँ। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उन सभी सूत्रों को आप लोग देख लेना, ताकि क्वेश्चन बनाने में किसी भी प्रकार की कठिनाई नहीं होगी। तो देखिए, यहाँ पर मैंने दो क्वेश्चन को लिखा है, उन दोनों क्वेश्चन को इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन को हम लोग पहले सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है 1 upon sec theta minus 1 minus 1 upon sec theta plus 1 equal to 2 cot square theta. इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन को लिख लेते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, मैंने यहाँ पर क्वेश्चन को लिख दिया है 1 upon sec theta minus 1 minus 1 upon sec theta plus 1। ये लेफ्ट हैंड साइड से हम लोग राइट हैंड साइड प्रूफ करेंगे और राइट हैंड साइड दिया है हमारा 2 कॉट स्क्वायर थीटा। तो मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को फार्मूला बता दिया था, उसी फार्मूला के अकॉर्डिंग हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले ऐसा क्वेश्चन जब भी आ जाए तो आप लोग ऐसे क्वेश्चन को एलसीएम लेकर ही हल करना। तो चलिए एलसीएम ले लेते हैं। Sec theta minus 1 into sec theta plus 1। ठीक है, अब ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है ये तो आप लोग भी थोड़ा से जानते ही होंगे। इसका मल्टीप्लाई 1 के साथ कर दो, सेक थीटा प्लस 1। ठीक है, अब यहाँ पर माइनस चिन्ह का दिया है उसको यहाँ पर लिख देते हैं। फिर इस सेक थीटा माइनस 1 का मल्टीप्लाई 1 के साथ कर दो और यहाँ पर कोष्टक लगाना अनिवार्य होता है। जब भी यहाँ पर माइनस रहे तो आप लोग कोष्टक लगाना ना भूलें। ये हो जाएगा सेक थीटा माइनस 1। ठीक है, क्लियर है स्टूडेंट्स। अब देखिए अगला नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा इस माइनस चिन्ह का इसमें गुणा करना। तो चलिए बनाते हैं सेक थीटा प्लस 1 माइनस और प्लस का गुणा होता है माइनस सेक थीटा, ठीक है, माइनस माइनस का गुणा प्लस होता है, प्लस 1 हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हमारा यहाँ पर एक फार्मूला लगता है, एक फार्मूला है a square minus b square equal to होता है a plus b into a minus b। इसी फार्मूले का इसमें लागू होगा। तो देखिए यहाँ पर फार्मूला से रिलेट करोगे तो sec theta minus 1 into sec theta plus 1। ठीक है, इसी फार्मूला के अकॉर्डिंग यहाँ पर इस सूत्र का लागू होगा तो इसका हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा माइनस 1 का वर्ग।
Sec square theta minus 1 का वर्ग 1 ही होता है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए आप लोग सेक थीटा प्लस में है और सेक थीटा माइनस में है, दोनों कट गया। ठीक है, अब 1 और 1 2 हो जाएगा। अब इसका फार्मूला होता है sec square theta equal 1 plus tan square theta होता है। ठीक है प्यारे स्टूडेंट्स, अब जैसे कि यहाँ पर एक को मैं पक्षांतर करूँगा इधर, तो इसका हो जाता है sec square theta minus 1 equal हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा। तो यहाँ पर हमें मिला sec square theta minus 1 equal tan square theta. तो इसका फार्मूला लिखेंगे हम लोग टेन स्क्वायर थीटा, यहाँ पर हो जाएगा ये टेन स्क्वायर थीटा। ठीक है, अब यहाँ पर एक और फार्मूला लगता है, व्युत्क्रम फार्मूला आप लोगों को वीडियो में बता चुका हूँ। ठीक है, 1 upon tan theta, 1 upon tan theta equal होता है cot theta, 1 upon tan theta equal cot theta. चूँकि इस हम लोग जो सॉल्व किए हैं उसमें आया है, इसको हम लोग इस तरह लिख सकते हैं 2 गुणा 1 अपान टेन स्क्वायर थीटा। तो यहाँ पर वर्ग भी लगा देते हैं तो ये फार्मूला हमारा हो जाता है 1 अपान टेन square theta equal cot square theta होता है। अब देखो यहाँ पर उसी फार्मूला को रखेंगे 1 अपान टेन square theta equal cot square theta, तो 2 गुणा हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा, तो ये हो जाएगा 2 कॉट स्क्वायर थीटा, जो कि हमें यही प्रूव करना था right hand side 2 cot square theta. ठीक है प्यारे स्टूडेंट्स, अब देख लेते हैं दूसरा क्वेश्चन को, इसको मैं रब कर लेता हूँ। अब देखिए हमारा दूसरा क्वेश्चन है sec square theta plus cosec square theta equal sec square theta into cosec square theta. यह भी बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन को पहले लिख देते हैं, फिर हल करेंगे। Sec square theta plus cosec square theta, हमने लेफ्ट हैंड साइड को लिख दिया sec square theta plus cosec square theta. अब हमें प्रूफ क्या करना है, sec square theta into cosec square theta. ये बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, यदि आप लोगों को फार्मूला पता होगा तो। देखिए मैं आप लोगों को व्युत्क्रम फार्मूला बताया था, यहाँ पर सूत्र को लिख देता हूँ ताकि आप लोगों को भी समझने में परेशानी ना हो। तो देखो सेक थीटा इक्वल मैंने बताया था 1 अपान कॉस थीटा होता है। ठीक है, उसी प्रकार से कोसेक थीटा का फार्मूला होता है 1 अपान sine theta. बस यही दोनों फार्मूला को यहाँ पर रख कर इस क्वेश्चन को बड़ी ही आसानी से सॉल्व करेंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर सेक स्क्वायर थीटा दिया है, इसको हम लोग लिख सकते हैं सेक थीटा पूरे का वर्ग। ठीक है, इसी तरह से हम लोग कोसेक स्क्वायर थीटा को लिख सकते हैं कोसेक थीटा पूरे का वर्ग। ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर देखो फार्मूला यहाँ पर क्लियर है, sec theta equal 1 upon cos theta होता है और cosec theta equal 1 upon sine theta होता है। इन्हीं दोनों फार्मूला को यहाँ पर रखेंगे, फिर अगले सॉल्व करेंगे। चलिए यहाँ पर रख देते हैं 1 अपान कॉस थीटा पूरे का वर्ग प्लस कोसेक थीटा का वैल्यू रखेंगे यहाँ पर 1 अपान साइन थीटे पूरे का वर्ग। ठीक है, अब देखिए वर्ग है तो एक का वर्ग एक ही होता है और कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से ये भी हो जाएगा प्लस एक का वर्ग एक और sine का वर्ग हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। ठीक है प्यारे स्टूडेंट्स, यहाँ तक क्लियर है आप लोगों को? आप लोग कॉपी पेन रख कर ही इस वीडियो को देखिए और नोट करते जाइए स्टूडेंट्स। ठीक है, अब देखिए जब भी ऐसा भी आ जाए, ऐसा आ जाए तो आप लोग हमेशा ऐसे क्वेश्चन को एलसीएम लेकर ही बनाना। ठीक है, डरने की कोई ज़रूरत नहीं स्टूडेंट्स, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, हम लोग इजली से सॉल्व करेंगे इसको। ठीक है, तो यहाँ पर एलसीएम आ जाएगा। देखो दोनों डिफरेंस है, अलग अलग है, दोनों को लेकर हम लोग बनाएंगे cos square theta into sine square theta. ठीक है, अब देखिए साइन स्क्वायर थीटा का मल्टीप्लाई 1 के साथ कर दो और कॉस स्क्वायर थीटा का मल्टीप्लाई 1 के साथ कर दो। तो चलिए करते हैं, साइन स्क्वायर थीटा का मल्टीप्लाई 1 के साथ करेंगे तो साइन स्क्वायर थीटा ही आएगा और बीच में प्लस का साइन आए। देखो यदि माइनस का साइन रहता है तो कोष्टक लिखने की ज़रूरत है, परंतु प्लस का साइन रहेगा तो कोष्टक लिखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पर प्लस चिन्ह लिख दो, कॉस स्क्वायर थीटा का मल्टीप्लाई 1 के साथ कर दो तो कॉस स्क्वायर थीटा आ जाएगा। यहाँ तक सबको क्लियर है स्टूडेंट्स। अब यहाँ पर एक और आप लोगों को फार्मूला बताया था, याद कीजिए, sine square theta plus cos square theta का मान 1 होता है। ठीक है, इसी फार्मूले को हम लोग यहाँ पर रखेंगे। ठीक है, यहाँ पर मैं बना देता हूँ sine square theta plus cos square theta का मान 1 होता है। यहाँ पर रखो आप लोग 1 बटे cos square theta into sine square theta, इसका मान मैंने यहाँ पर रख दिया 1 बटे cos square theta into sine square theta. अब इसको हम लोग लिख सकते हैं 1 अपान cos square theta into 1 upon sine square theta. ठीक है, दो भागों में इसको हमने लिख दिया, 1 अपान cos square theta into 1 upon sine square theta. चूँकि इसका फार्मूला यहाँ पर दिया है, इसको एक बार और ऐसा लिखा जा सकता है। देखो 1 अपान कॉस थीटा पूरे का वर्ग इंटू, इसको भी हम लोग लिख सकते हैं 1 अपान साइन थीटा पूरे का वर्ग। ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पहले ही मैंने आप लोगों को फार्मूला बता दिया। यहाँ पर होता है sec theta equal 1 upon cos theta, तो यहाँ पर 1 अपान कॉस थीटा के जगह में हम लोग लिखेंगे सेक थीटा। तो चलिए लिख देते हैं सेक थीटा पूरे का वर्ग। ठीक है, इसका वैल्यू को यहाँ पर रखा हूँ, सूत्र को रखा हूँ, बीच में है इंटू। अब यहाँ पर 1 अपान साइन थीटा है, इसका फार्मूला जो है कोसेक थीटा है। ठीक है, अब यहाँ पर आप लोग इस फार्मूले को यहाँ पर रख दो, इंटू कोसेक थीटा का वर्ग। इसको और हम लोग लिख सकते हैं सेक इसका थीटा इंटू कोसेक इसका थीटा, जो कि यही तो हम लोगों को प्रूव करना था। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में क्या लिखा है, सेक इसका थीटा प्लस कोसेक इसका थीटा इक्वल होता है, दिया है क्वेश्चन में सेक इसका थीटा इंटू कोसेक इसका थीटा, जो कि हमने यहाँ पर प्रूव कर दिया है। ठीक है प्यारे स्टूडेंट्स, यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलिए और अपने दोस्तों को भी इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उन लोगों को भी कुछ ना कुछ बेनिफिट मिले।